स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
चलिए गुड इवनिंग मैं हूँ Vikrant Gupta. मेरे साथ हरभजन सिंह भी हैं और यही है वो जर्सी आज तक पर। ये जर्सी भारत ने पाजी कल पहनी है। वो ऑरेंज ऑरेंज कह रहे थे, ऑरेंज पीछे है, आगे नीला ही है।
मैंने आगे भी कर दिया ये आपने मैच के पहले की पहनी है और मैं मैच के बाद जो सेलिब्रेशन होगी वो ऑरेंज की है।
वाह,
तो पूरा कल मैदान जो है वो ऑरेंज में रंग देंगे।
ऑरेंज में रंगना है कल।
बिल्कुल।
हालाँकि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में विराट आए थे और उन्होंने वो यही जर्सी अनवील भी की थी, उन्होंने आपको दिखाया भी था। लेकिन आज तक पर एज प्रॉमिस सबसे पहले आपको वो जर्सी जो भारत ने कल एक मुकाबले में पहननी है। लेकिन मुकाबला तो बड़ा है क्योंकि England पर प्रेशर है। आज विराट आए प्रेस कॉन्फ्रेंस में, बड़े रिलैक्स, वही पाकिस्तान मैच से पहले उन्होंने कहा मुझे क्या लेना देना सामने वाली टीम में क्या चल रहा है। England के कप्तान आए और England के कप्तान जो है वो बार बार आलोचनाओं, कभी केविन पीटरसन उन पर अटैक कर रहे हैं, कभी माइकल वॉन कर रहे हैं, कभी यहाँ का ब्रिटिश मीडिया कर रहे हैं।
जी हाँ बिल्कुल, विराट ने सही कहा, उनको क्या लेना, क्योंकि England के खेमे में क्या चल रहा है हमें भी क्या लेना, पर ये England को देखना है कि वो सब चीज़ों के बारे में सोचना है या cricket के ऊपर ध्यान देना है, क्योंकि उनके स्थिति ऐसी है कि ये करो या मरो, और अगर वो कल मैच नहीं जीतते हैं तो फिर ये टूर्नामेंट से बाहर हो जाएँगे, जो कि टूर्नामेंट के लिए एक बड़ा झटका होगा।
सही बात,
पर England जैसी टीम अगर वो कल कम बैक कर जाती है, भारत को कहीं हरा जाती है, तो टूर्नामेंट में ना माहौल बन जाएगा, जो जो world cup वाला माहौल ना, क्योंकि तगड़ी टीम है उसमें कोई शक नहीं, और मुकाबला भी तगड़ा होगा, ऐसा नहीं है कि वन साइडेड मुकाबला होगा।
माहौल तो बन गया, माहौल बन गया, सही बात है।
एक अगर मुझे एक ही चीज़ है, England क्या वो प्रेशर जो है वो उसको झेल पाएगा या नहीं। अगर वो प्रेशर को झेल जाते हैं तो फिर मुझे लगता है कि उनके पास वो दमखम है जो इंडिया के सामने लड़ सके, और लड़ने वाली टीम ही जीत सकती है, क्योंकि इंडिया के सामने ऐसी टीम नहीं जीत सकती कि जो थोड़ी बहुत cricket खेले और जीत जाए। लड़ना पड़ेगा अगर England को अपना ये पोजीशन बनानी है, world cup में बरकरार रहना है तो लड़ना होगा।
देख लेते हैं, शेर से लड़ना होगा तो शेर की तरह ही लड़ना होगा ना। हालाँकि इस world cup से पहले तो England शेर ही था, अचानक से दो तीन मैच के हारे, इतने सवाल उनको लेकर इकट्ठे हो गए। लेकिन अब बड़ी बात यह है कि England के इस मैच के रिजल्ट पर पूरा world cup का समीकरण टिका हुआ है। भाई भारत जीतेगा या England जीतेगा, ये तारे कहां कहां, पाकिस्तान, बांग्लादेश, हर जगह ये तार जुड़ी हुई है। तो अब सवाल यह है कि England के पास क्या है। world cup से पहले तो England के पास बहुत कुछ था, लेकिन अचानक से हारना शुरू हुए तो England के पास लगता है कि कुछ नहीं है। टीम बुरी नहीं है। England का बेस्ट पॉसिबल हम कहते थे England पहले बैटिंग करे, England 400 रन बना दे। अब तो जॉफ्रा आर्चर भी नहीं है,
नहीं, 400 रन तो देखिए <laughs> बहुत ही वो बात है।
अब कहां, मतलब मैं टूर्नामेंट से पहले की, विराट ने तो 500 भी कह दिया था कि England बना देगा 500।
हाँ बिल्कुल, ऐसे तो हज़ार भी हो, नहीं नहीं नहीं, ऐसे चार पाँच सौ रन इतने बड़े टूर्नामेंट में बनते नहीं। और जोफ्रा आर्चर जो हैं अगर वो नहीं है तो ये और भी ज़्यादा मुश्किल पैदा हो जाएगी England के लिए कि वो चेज़ करें या फिर डिफेंड करें, क्योंकि अगर आर्चर नहीं है तो शायद रणनीति अपनी चेंज करनी होगी कि चेज ही करना होगा, क्योंकि जेसन रॉय भी आ गए हैं आपके पास जो है वो वापस सब टीम में, तो कहीं ना कहीं चुनौतियां ही चुनौतियां हैं England के सामने। पर इसको चुनौती की तरह लो या अपॉर्चुनिटी की तरह लो, ये तो England के वो खेमे को सोचना है कि कैसे इस मैच को जीतें। और अगर ये मैच England जीतता है, उनका कॉन्फिडेंस जो है ना यहाँ से यहाँ जाएगा और फिर वो पकड़ में नहीं आएंगे किसी के। इंपॉर्टेंट गेम है England के लिए, भारत के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर यहाँ से जो मोमेंटम मिलेगा ना वो आपको बिल्कुल आगे की तरफ लेके जाएगा और जो टीम यहाँ से जीतेगी मुझे लगता है वो उसको फिर रोकना मुश्किल हो जाएगा दूसरी टीमों के लिए।
सही बात, सही बात है। देखिए ये तो है, जब ये टूर्नामेंट के फिक्सचर्स आए थे, भारत का कहा था हमने सबने कि यही सबसे बड़ा मुकाबला है। पाकिस्तान का था मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन हमें खेल पता था कि भारत पाकिस्तान का मैच नहीं करता। England और इंडिया ये दो बड़ी टीमें थी। लेकिन अब देखिए, बड़ा मुझे अजीब सा भी लगता है कि मैच शुरू होने में कुछ घंटों का वक्त है, लेकिन एक्चुअली किसी भी इंडियन फैन से आप बात करें वो कहते हैं इंडिया ही जीतेगा। किसी भी इंग्लिश फैन से बात करें वो भी यही कहता है कि इंडिया ही जीतेगा। और इसकी एक बड़ी वजह शायद भारत की गेंदबाजी भी है। भारत और England का मुकाबला है, सुपर संडे है, Aaj Tak पर तो आप देखते रहेंगे। लेकिन एक बड़ी दिलचस्प बात है पाजी, मैं दिखा देता हूं। पाकिस्तान में जितने फैंस हैं ना वो चाहते हैं इंडिया जीते, भाई England हारेगा तो फिर पाकिस्तान के चांसेस बन जाते हैं। लेकिन दो ऐसे पाकिस्तानी क्रिकेटर्स हैं, बासित अली और सिकंदर बख्त, उन्होंने तो भारत को यह कह दिया है कि भारत जानबूझ के हार जाएगा, फिक्स करेगा, हार जाएगा, क्योंकि वो पाकिस्तान को आगे नहीं आने देगा। बड़ी टुच्ची सोच है। तो पाकिस्तान में तो कमाल हो गई है, पाकिस्तान के लोग बड़े आ, आ, कह रहे हैं कि भारत की बड़ी अच्छी टीम है, नहीं नहीं जी हम तो भारत के साथ हैं। ये बासित अली और सिकंदर बख्त को क्या हो गया? सिकंदर बख्त का तो खैर मुझे पता ही है, वो कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ते। और दोनों कहते हैं जी इंडिया जानबूझ के हार जाएगा, फिक्स कर देगा, क्योंकि वो नहीं चाहेगा इंडिया के पाकिस्तान आगे जाए।
देखिए, जैसी सोच आप वैसी बात करोगे।
जैसे आप करते हैं वैसी सोच है।
और हाँ बिल्कुल, शायद इन्होंने अपनी cricket भी ऐसे ही खेली होगी ताकि इनको लगता है कि शायद ऐसे काम होते होंगे। और टुच्ची सोच आपने बिल्कुल सही कहा था।
मैं वही आपसे पूछ रहा था, टुच्चा लफ्ज ठीक है, ज्यादा गंदा तो नहीं हो गया?
और बिल्कुल टुच्चा लफ्ज़ नहीं, कोई लफ्ज़ इसमें गंदा नहीं, गंदी उनकी सोच है, सबसे घटिया सोच है। ये सोच अगर रखते हैं कि भारत ऐसे खेलता, भैया भारत नहीं खेलता। आप क्या कैसी cricket खेले हो वो आपको जान, जानते हैं। आप अपनी टीम के बारे में भी जो शब्द बोलते हो या अपनी टीम के बारे में जो बातें करते हो, शर्म आनी चाहिए आपको, क्योंकि आप अपनी अगर टीम को जो सपोर्ट नहीं कर सकता आदमी, वो किसको सपोर्ट करेगा?
सही बात,
ये अपने देश को सपोर्ट नहीं करते। जब उनके देश के साथ मैच कोई टीम खेलती है, अगर वो अपना देश उनका हार जाता है तो ये उनके पीछे पड़ जाते हैं। ये कमाल है। ये इन लोगों को ना आपको तवज्जो नहीं देनी चाहिए। बासित अली हो या सिकंदर बख्त हो या कोई भी हो, जो अपने देश का नहीं हुआ वो किसी का नहीं हो सकता।
सही बात। मैं बासित अली तो कमाल ये भी कर दिया था ना उन्होंने तो, बल्कि उन्नीस सौ बानवे में जो पाकिस्तान world cup जीता था उस पर भी सवाल खड़े कर दिए। उन्होंने कहा इमरान भाई से पूछ लो, न्यूजीलैंड की टीम लास्ट लीग मैच इसलिए हार गई थी पाकिस्तान से क्योंकि वो Semi-Final न्यूजीलैंड में खेलना चाहती थी। भाई कमाल है जो आपने किया वो आप, आप, आप कहते हो कि बाकी टीमें भी करती हैं।
तो पूछ तो पूछो क्यों नहीं पूछते?
लेकिन आ, मैं इसी मैच पे आऊं, क्या भारत सहमा होगा कि सामने एक ऐसी टीम है जो कल कुछ भी कर सकती है, या भारत कहेगा कि जो करना है करके दिखाओ?
बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल जो करना है वो करके दिखाना <laughs> होगा England को, क्योंकि उनके पास कोई चारा नहीं है। और, और भारत, मुझे नहीं लगता है कि किसी तरीके से भारत को डरने की ज़रूरत है या कंसंट्रेट करने की ज़रूरत है कि England कैसी क्रिकेट खेलेगा। मुझे लगता है कि भारत इतना रिलैक्स्ड है, इतनी रिलैक्स टीम मैंने शायद कोई भी नहीं देखी, क्योंकि आप सब मैच जीत के एक अच्छी पोजीशन पे बैठे हो, आपको पता है कि Semi-Final में हम पहुंच जाएंगे और ऑलमोस्ट वहाँ पहुंच चुके हैं, और यहाँ से पाने के लिए बहुत कुछ है, बट अगर हारते हो तो ज़्यादा कुछ आप खोओगे नहीं, एक मैच जाएगा, बट भारत को ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं है। England के लिए ये वरी साइन है, अगर वो हार जाते हैं तो वो कंपटीशन से बाहर हैं, और अगर भारत हार भी जाता है तो भी मुझे लगता है कि भारत की जो निगाहें हैं ना वो चौदह जुलाई पे टिकी हुई हैं, वो इम्पोर्टेंट गेम है रादर देन कि ये वाला।